लास्ट वीडियो में मैंने ट्राई किया था आपको दो टूल दिखाने को, लेकिन एक टूल में इमेज जनरेट हुआ ही नहीं, बहुत ज़्यादा टाइम लगा। तो आज हम एक या दो नहीं, चार टूल देखेंगे जिससे आप फ्री में एआई इमेज जनरेट कर सकते हो। और जिसमें से तीन टूल ऐसे भी है जिसमें आपको ना तो लॉग इन करना है, ना तो साइन इन करना है, कुछ भी नहीं चाहिए, बस आपको प्रॉम्प्ट डालना है और आपका इमेज रेडी हो जाएगा। तो पहला टूल है फ्लक्स 1.1 प्रो। इसमें आप फ्लक्स प्रो या फ्लक्स 1.1 यूज़ कर सकते हो। फिर से हम चलेंगे वो चैट जीपीटी वाले पेज में, क्योंकि प्रॉम्प्ट हमने जनरेट करके रखा था। तो चलिए फिफ्थ प्रॉम्प्ट से आज यूज़ करके देखते हैं, क्योंकि अप टू फोर्थ प्रॉम्प्ट हमने लास्ट वीडियो में देखा था। तो फ्लक्स 1.1 में मैं जाके ये प्रॉम्प्ट पेस्ट करूँगा। यहाँ पे भी देखिए इमेज का डायमेंशन आप चूज़ कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन है और जनरेट पे क्लिक कर सकते हो। तो देखिए ये जनरेट हो रहा है। फ्लक्स बहुत ही फास्ट है, हमने लास्ट डे भी देखा था, तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। देखिए कुछ ही सेकंड्स में ये इमेज जनरेट हो गया। क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, ये एक अच्छा इमेज इन्होंने जनरेट करके दिया है। चलेंगे आप नेक्स्ट टूल पे, और इन सारे टूल्स पे आपको लॉगिन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये हगिंग फेस में फ्लक्स वन डी वी ये वाला मॉडल है, तो यहाँ पे आप अपना प्रॉम्प्ट दे सकते हो और एडवांस सेटिंग्स में भी आप जा सकते हो। यहाँ पे मैं कुछ छेड़छाड़ नहीं करूँगा, जो भी डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस है उसे ही रहने दूंगा और उसके बाद रन पे क्लिक कर दूंगा। तो देखिए इसमें एक जीपीयू अवेलेबल होने के लिए वेट करना पड़ेगा आपको। तो देखते हैं ये कितना टाइम लेता है। देखिए सक्सेसफुली एक जीपीयू एक्वायर्ड हो गया है और अभी जो इमेज है कुछ ही देर में आ जाएगा। तो इमेज जो आया है अभी ये क्लियर नहीं है, ये अभी क्लियर हो रहा है। देखिए धीरे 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 ये इमेज क्लियर होगा। जब तक ये क्लियर होता है हम चलेंगे नेक्स्ट टूल पे। और टूल है जिसमें देखिए कुछ भी नहीं है, यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, बस एक प्रॉम्प्ट के लिए बॉक्स दिया हुआ है और मॉडल है डाली डाली टू या मिड जर्नी। तो हम इसे ये वाला रख के जनरेट करके देखते हैं। तो देखिए इमेज जनरेट हो रहा है और तब तक हम चले जाएंगे और एक टूल पे। ये एक और एआई इमेज जनरेटर है, इसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं है। डिस्क्रिप्शन आप दे सकते हो, स्टाइल या फिर इफेक्ट चूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पे एंटी डिस्क्रिप्शन यानी कि नेगेटिव प्रॉम्प्ट यूज़ कर सके देख सकते हो। आर्ट स्टाइल बाय डिफ़ॉल्ट ये पेंटेड एनिम सिलेक्टेड है, इसमें मैं सिनेमैटिक ले लेता हूँ ताकि बाकी टूल्स के साथ इसे कंपेयर किया जा सके। शेप पोर्ट्रेट स्क्वायर या लैंडस्केप, मैं स्क्वायर रखूँगा। How many six तो इसे भी डिफ़ॉल्ट छोड़ देते हैं और जनरेट पे क्लिक करके देखते हैं कैसा इमेज यहाँ पे आता है। तो देखिए सिक्स इमेज जनरेट होना चालू हो गया है। तब तक हम फिर से पहले टूल से एक बार फिर देख लेंगे। पहला था फ्लक्स 1.1 जिसमें आउटपुट काफ़ी अच्छा था और बहुत ही जल्दी ये आउटपुट तैयार हो गया था। नेक्स्ट टूल था हगिंग फेस का ये स्पेस, जहाँ पे देखिए ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का एक इमेज है। इसे भी फ्लक्स मॉडल ही यूज़ किया था। उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट टूल पे, जिसमें ये वाला इमेज क्रिएट हुआ है, लेकिन ये बहुत कुछ खास नहीं है, इसका क्वालिटी अच्छा भी नहीं है। तो ये टूल अगर आप फ्री में यूज़ करना चाहते हो तो यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें कोई लॉगिन नहीं है, साइन इन नहीं है, लेकिन क्वालिटी भी अच्छा नहीं है। हम एक बार मिड जर्नी भी यूज़ करके देख लेंगे। और लास्ट टूल जो था ये वाला, इसमें देखिए इसमें छः अलग अलग इमेजेस आया है। ये बहुत कुछ खास तो नहीं है, लेकिन एकदम बेकार भी नहीं है। हमारा जो प्रीवियस टूल अभी हमने देखा जिसमें मिड जर्नी या डाली आप यूज़ कर सकते हो, उससे थोड़ा बेहतर ये वाला टूल है, लेकिन बहुत कुछ खास नहीं है। और यहाँ पे मुझे डाउनलोड का कोई ऑप्शन भी नहीं दिख रहा। यहाँ पे पर्सोना है या चैट है, पर्सोना में अगर आप क्लिक करेंगे तो जनरेट पर्सोना, इसे आप क्लोज कर सकते हो या फिर इसे शायद आप रीजनरेट करके देख सकते हो। आप ऐसे इसे सेव इमेज कर सकते हो, लेकिन अलग से कोई डाउनलोड का ऑप्शन मुझे नहीं दिख रहा। तो आप इसे चेंज करके रीजनरेट करके बदल सकते हो। तो हम फिर से एक बार चलेंगे चैट जीपीटी में और एक और प्रॉम्प्ट यूज़ करके देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसे फ्लक्स में यूज़ करेंगे, जिसमें हमें अच्छा आउटपुट मिलेगा। देखिए एक, दो, तीन, चार या पाँच, पाँच सेकेंड या छः सेकेंड ज़्यादा से ज़्यादा आपको लगेगा इस टूल में, और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का एक इमेज फिर से इसने जनरेट करके हमें दे दिया। तो इसमें अभी तक कोई प्राइसिंग का ऑप्शन भी नहीं है, आप इसे फ्री में यूज़ कर सकते हो। इसमें लॉगिन करना है, मैंने अपने ईमेल से इसमें साइन इन किया है, लेकिन क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, टाइम भी बहुत कम लगता है। नेक्स्ट टूल जो है हगिंग फेस का, इसमें फिर से हम ये वाला प्रॉम्प्ट भी दे देंगे और रन करेंगे। जब तक ये जनरेट करता है तब तक हम फिर से चलेंगे इस टूल में। देखिए मिड जर्नी का आउटपुट भी इसमें अच्छा कुछ नहीं आया। ये वाला ऑप्शन देखिए हम जनरेट करते हैं, लेकिन ये टूल ज़्यादा अच्छा क्वालिटी का इमेज हमें नहीं दे रहा। और जो लास्ट टूल था इसमें भी हम प्रॉम्प्ट दे देंगे और इस बार सिनेमेटिक के जगह हम इसमें कुछ चेंज कर देते हैं, नाइन्टीज़ फोटो देखिए जनरेट करके देखते हैं।
तो देखिए अभी ये बहुत तेज़ी से आउटपुट दे दिया है हमें और क्वालिटी कुछ खास नहीं है, लेकिन इमेजेस छः जनरेट करके इसने दिया है। फिर से हम चलेंगे फ्लक्स में। ये वाला इमेज हमने देखा था हगिंग फेस। देखिए हगिंग फेस ने कैसा इमेज हमें जनरेट करके दिया है। इसमें आपको डाउनलोड का ऑप्शन भी मिल जाएगा, इसे आप जूम करके भी देख सकते हो, फुल स्क्रीन करके, और डाउनलोड कर सकते हो या फिर शेयर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ मिड जर्नी वाला ऑप्शन, ये भी खास नहीं है और ये वाला भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है। तो फिर से देख लेते हैं, जो टूल्स पे आपको लॉगिन नहीं करना है उसमें आउटपुट भी कुछ खास नहीं है, जैसे कि ये वाला टूल और ये वाला टूल, ये दोनों बिल्कुल फ्री टूल है, आपको लॉगिन नहीं करना है, साइन इन नहीं करना है, लेकिन आउटपुट अच्छा नहीं है। और बाकी जो टूल्स थे उसमें से हगिंग स्पेस में इसका आउटपुट कुछ अच्छा ही आ रहा था, क्योंकि ये फ्लक्स मॉडल यूज़ कर रहा है और इसमें तो अच्छा आउटपुट आ ही रहा है। तो चलिए लास्ट एक प्रॉम्प्ट हम यूज़ करके देखेंगे, लेकिन इस बार बस वही दो टूल यूज़ करेंगे जिसमें हमें आउटपुट अच्छा मिल रहा है, यानी कि हम फ्लक्स 1.1 यूज़ करेंगे और हम यूज़ करेंगे हगिंग फेस का फ्लक्स का मॉडल। इसमें भी हम रन करेंगे। देखिए ये इमेज तो ऑलरेडी आ गया है, ये भी अच्छा ही लग रहा है। Alien jungle with strange plants, ये जो इमेज है, और इसमें अभी आ जाएगा। जब तक ये जनरेट होता है हम एक और प्रॉम्प्ट भी फ्लक्स 1.1 में लेके देख लेते हैं। देखिए ये अभी तक जनरेट नहीं हुआ, ये धीरे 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 जनरेट होता है, लेकिन इसमें देखिए फिर से एक इमेज इसने हमें जनरेट करके दे दिया है। तो ये टूल बहुत ज़्यादा फास्ट है और क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, आप इसको ज़रूर यूज़ करके देख सकते हो। ये बिल्कुल फ्री है, अभी तक इसमें कोई प्राइसिंग का ऑप्शन नहीं है। आप, आपको बस अपने जीमेल से लॉगिन करना है और फिर आप जितनी मर्जी इमेजेस बनाते जाइए। देखिए ये आउटपुट, इसमें कुछ एलियंस तो इसने जनरेट नहीं कर पाया। तो जितने भी टूल हमने देखे, हमारा आज का विनर है ये वाला टूल फ्लक्स 1.1 प्रो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हम मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और टूल्स के साथ।